नश्कर दोस्तों सब्सक्राइब काच के सूडियो में जा हम बात करना ले कि आपके आपके किसी भी WhatsApp चैट में हिंदी में बात कर सकता है यानि कि हिंदी में चैटिंग कर सकता है तो यहाँ आप देख सकते हो कि हमारे फोन का जो कीबोर्ड है ना वो जैसे क्लिक करता हूँ त हमारे एक चैट को ओपन कर दिया है तो अब हमें क्या कर रहा होगा सबसे वहले तो हमें यहाँ पर क्लिक कर देना है आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपको दिखाई देगा ओप्शन यहाँ आप जो है टाइपिंग कर सकते हो लेकिन यहाँ पर हिंदी नहीं आ अगर आपको हिंदी को लाना है तो आपको क्या कर रहा होगा सिंपले आपको दिखाई दे रहा होगा इंग्लिश या फिर आपको यहाँ पर स्पेस दिखाई दे रहा होगा जो भी आपको दिखाई दे रहा है आपको यह जो स्पेस का ओप्शन है इस पर आपको क्लिक करके रखना है और जैसे ही आप यहाँपर क्लिक करके रखते हो तो यहाँपर आपको एक option दिखाए देगा starting मेट जब आप first time open करोगे तो यहाँपर आपको स्रीf language setting का option दिखाए देगा तो आपको इस language setting पे click कर देना है अब आप जैसे ही language setting पे click करते हो तो यहाप आपको बहुत सारी language दिखाई देगी जो का आपको add करनी होगी तो हमें क्या करना है यहाप हमें डूण लेना है Hindi और आप जहाँ भी Hindi मिलेना है तो आपको उसपे click कर देना है तो यहाप हम what out से ढूण लेता है Hindi को तो यहाप आप देख सकते हो कि हमें जो है Hindi मिल चुका है तो यह रहा हिंदी हम क्या करेंगे simply इस Hindi वाले option पे click कर देंगे अब हम जैसे ही आपे click करेंगे तो बहुत सारे options open हो जाएगे जैसे कि अब यहाप हमें दिखाए दे रहा है A to A इसका मतलब यह है कि अगर हम English में टाइप करेंगे तो directly हिंदी में वाँ पे चले जाएगा और यहाप यह ही है क्योंकि मैंने जो है पहले से हिंदी को add करके रखा था इसलिए जादा option नहीं है अगर आपने add नहीं किया ना तो आपको यहाप और बहुत सारे options में लेगे तो आपको क्या करना है simply सभी options को एकुछ इस तरीक है इसे select कर देना है ऐसे select कर देना है और जैसे आप select कर दोगे ना तो आपको नीचे के तरफ आपको दिखाए देगा done तो आपको simply done वाले option पर click कर देना है तो हमारी जो language है वो add हो जाएगी तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरा पहले से हिंदी set है तो आपको दिखाए दे रहा होगा बहुत सारी हिंदी दिखाए दे रही है अब यह अलग-अलग क्यों है यह मैं आपको बता दो तो आप आप देख सेकते हो मैंने आपको जैसा बताया था वैसा ही है यहाँ पर A to A इसका मतलब यह है कि English to Hindi होगा अब हम जैसे इस पर click करेंगे तो वो add हो चुका है अब जैसे हम यहाँ पर यह जो है normal Hindi है अब देख सकते हो कि directly हमारी जो सभी language है ना वो open हो चुके है अब अगर आपको Hindi to English और English to Hindi करना है तो आप इस पर click करोगे और यहाँ पर अगर आपको English करना है तो आप आजाओगे English पर तो हमारी लेंग्वेज हो चुके है अगर आपको English to Hindi करना है तो आप आज पर आ जाओगे Hindi A to A तो अब हम जैसे ही आप इसे add करेंगे तो अब हम जैसे ही आप इंग्लिश पर मैं type कर रहा हूँ वही जो है उपर की तरफ जो हिंदी में है वो convert होके आ रहा है तो अगर आपको जो है पूरा हिंदी करना है या फिर इंग्लिश करना है या फिर Hindi to English करना है तो आप वहाँ पर इस सबसे set कर सकते हो या पर मैं फिलाल के लिए फिर से इंग्लिश कर देता हूँ अगर आप कोई वीडियो इंफर्मेटिव लगाओ तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सबस्क्राइब कर देना हमारी चैनल को वीडियो देखने के लिए आपका धन्याद थैंक्यू सो मच